चुनावी साल में समाजवादी पार्टी को झटके पे झटका लगता जा रहा है। ताजा झटका आज उस समय लगा जब महोबा चरखारी से विधायक रह चुकी समाजवादी पार्टी की कद्दावर नेता डॉक्टर अम्बेश कुमारी ने समाजवादी पार्टी से इस्तीफा दे दिया। कुमारी ने त्यागपत्र देते समय जो पत्र समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव जी को लिखा है, उसमें उन्होंने कहा है कि माननीय नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव की जो सोच दलितों एवं गरीबों के उत्थान एवं सामाजिक न्याय दिलाने की होती थी, अब उस सोच से समाजवादी पार्टी पूरी तरह से भटक चुकी है। अब समाजवादी पार्टी का ना तो कोई लक्ष्य है, ना ही कोई सोच है। पार्टी की इन नीतियों से मैं असंतुष्ट हूं, अतः समाजवादी पार्टी की प्रारंभिक सक्रिय एवं आजीवन सदस्यता से इस्तीफा देती हूं। डॉक्टर अम्बेश कुमारी का त्यागपत्र ऐसे समय आया है जब 2024 का पार्लियामेंट का चुनाव सिर पे है और समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में बढ़ चढ़कर ताल ठोक रही है और भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में पटकनी देने का ख्वाब देख रही है। वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी का कुनबा ही बिखर रहा है। उसके पुराने नेतागण, कई नेता इसके पहले भी जा चुके हैं। आज डॉक्टर अम्बेश कुमारी ने त्यागपत्र दिया है और बताया यह जा रहा है कि कई भूतपूर्व विधायक और वर्तमान विधायक भी समाजवादी पार्टी छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं, उपयुक्त अवसर की तलाश कर रहे हैं। यह सब देखते हुए ऐसा लगता है कि समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव जी के सामने गंभीर चुनौती 2024 में उनके पार्टी के लोग ही प्रस्तुत करने वाले हैं। बस साथियों, इस विषय में आपका क्या ख्याल है कमेंट करके बताइएगा। हमारे चैनल पे मेहमान हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। हम इस प्रकार का वीडियो बनाते रहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।